Good afternoon tenth class. अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिभुज पी क्यू आर एक समकोण त्रिभुज है जिसका कोण पी समकोण है तथा क्यू आर पर बिंदु एम इस प्रकार स्थित है कि P M perpendicular Q R दर्शाइए कि पी एम स्क्वायर बराबर Q M into M R है। समकोण त्रिभुज पी एम क्यू में पी क्यू का स्क्वायर, देखिए बेटा सबसे पहले हम किसमें चलेंगे, हमारे पास क्या कह रहा है, एक पी क्यू आर एक समकोण त्रिभुज है, यानी कि पी आपका जो 90 डिग्री का एंगल है जिसका कोण पी समकोण है कह रहा है, तथा क्यू आर पर बिंदु एक एम इस प्रकार स्थित है कि पी एम जो है वो परपेंडिकुलर किस पर है, क्यू आर पर, ठीक है। तो हमने समकोण त्रिभुज पी एम क्यू में किया, पी एम क्यू में तो यहाँ पर 90 डिग्री है तो इसके ठीक सामने की जो भुजा होगी वो कर्ण का काम करेगा, तो क्या आएगा आपके पास पी क्यू स्क्वायर बराबर पी एम का स्क्वायर प्लस एम क्यू का स्क्वायर, इक्वेशन नंबर फर्स्ट। दूसरा समकोण त्रिभुज हमने किसमें लिया, पी एम आर में, तो यहाँ पर हमने नब्बे डिग्री का कोण है, इसके ठीक सामने की भुजा कितनी हो जाएगी, कर्ण, तो पी आर का स्क्वायर बराबर पी एम का स्क्वायर प्लस एम आर का स्क्वायर, इक्वेशन नंबर सेकंड। अब इक्वेशन फर्स्ट और इक्वेशन सेकंड को जोड़ने पर तो हमने क्या किया, लेफ्ट को लेफ्ट से जोड़ा, राइट को राइट से जोड़ा, पी क्यू का स्क्वायर प्लस पी आर का स्क्वायर बराबर टू पी एम का स्क्वायर, देखो P M square plus M Q square plus P M square plus M R square, तो पी एम में पी एम जोड़ा तो टू पी एम का स्क्वायर प्लस एम क्यू का स्क्वायर प्लस एम आर का स्क्वायर। अब हमारे पास समकोण त्रिभुज पी क्यू आर में बड़े हिस्से वाले त्रिभुज में लिया हमने, तो बड़े त्रिभुज में जब हम लेंगे तो हमारे पास यहाँ पर क्यू क्या आएगा, पी जब नब्बे डिग्री का कोण है तो इसके ठीक सामने की भुजा क्यू आर है, तो क्यू आर का स्क्वायर बराबर पी क्यू का स्क्वायर प्लस पी आर का स्क्वायर, इक्वेशन नंबर फोर्थ हो जाएगी, ठीक है। तो इक्वेशन थर्ड और फोर्थ को अगर देखते हैं तो हमारे पास जो P Q square plus P R square है, इसकी जगह वैल्यू आपके पास क्या है, क्यू आर स्क्वायर, ठीक है। इसकी जगह क्यू आर स्क्वायर रखेंगे बराबर two P M square plus आपके पास M Q square plus M R square है। अब क्यू आर जो है वो किसके बराबर है, Q M plus M R के बराबर है, तो इसे क्यू आर की जगह हमने क्यू एम प्लस क्या लिखा है, एम आर, इसका क्या हो जाएगा होल स्क्वायर बराबर two P M square plus M Q square plus M R square. इसमें ए प्लस बी का होल स्क्वायर लगाया तो Q M square plus M M R square plus two Q M into M R बराबर two P M square plus M Q square plus M R square. तो देखो ये एम आर स्क्वायर यहाँ प्लस में था, इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, तो क्योंकि बीच में इक्वल का साइन है तो एम आर स्क्वायर से एम आर स्क्वायर कट जाएगा, और आपके पास यहाँ पर क्यू एम स्क्वायर है और यहाँ एम क्यू है, बात एक ही है, डिजिट आगे पीछे, सॉरी अल्फ़ाबेट मेरे आगे पीछे हो रहे हैं तो इसलिए ये वैल्यू एक जैसी है, तो आपका इससे क्या हो जाएगा, कट जाएगा, क्योंकि प्लस में इधर आके माइनस, तो क्या बचा हमारा two Q M into M R बराबर P M square two P M square, ये टू से टू कट जाएगा तो पी एम स्क्वायर बराबर Q M into M R, hence proved हो गया। ओके, अब उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है।
इस क्वेश्चन को आपको होमवर्क में करना है। अगर नहीं आएगा आप मुझसे पूछ सकते हैं। बेटा कभी कभी हो सकता है मैसेज ना देखूं तो आपका मैसेज पर नहीं देख पाती तो आप मुझे कॉल करके कह सकते हैं कि मैम ये क्वेश्चन बता दीजिए, ठीक है। तो ए बी डी एक समकोण त्रिभुज है जिसका कोण ए समकोण है तथा A C perpendicular B D है, चित्र मैंने बनाया है। दर्शाइए कि ए बी स्क्वायर बराबर B C into B D और दूसरा ए डी स्क्वायर बराबर B D into C D और तीसरा आपको दर्शाना है कि ए सी स्क्वायर बराबर B C into D C, ये आपको क्या करना है, प्रूव करना है, ठीक है। तो अगर नहीं आएगा, मैंने कहा ना हो सकता है अगर मैं मैसेज ना देख पाऊँ तो मुझे आप क्या कर लेना, कॉल कर लेना, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसका कोण सी समकोण है, सिद्ध करो कि ए बी स्क्वायर बराबर टू ए सी स्क्वायर। दिया है त्रिभुज ए बी सी में कि एंगल ए सी बी जिसका सी समकोण है तो ए सी बी बराबर 90 डिग्री और समद्विबाहु त्रिभुज है तो समद्विबाहु त्रिभुज में बी सी बराबर क्या है आपके पास ए सी, ठीक है। सिद्ध करना है ए बी स्क्वायर बराबर टू ए सी स्क्वायर। उपपत्ति हमारे पास यहाँ पर समकोण त्रिभुज ए सी बी में क्या होता है, आपको मालूम पाइथागोरस का प्रमेय होता है, ए बी स्क्वायर कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर धन आधार का स्क्वायर। तो ए बी स्क्वायर बराबर ए सी स्क्वायर प्लस, चूंकि आपको समद्विबाहु त्रिभुज दिया है तो समद्विबाहु त्रिभुज में क्या होता है, ये भुजा इस भुजा के बराबर होगी, अर्थात जो बी सी है वो किसके बराबर होगा, ए सी के बराबर हो जाएगा। तब मैंने यहाँ पर इस बी सी की जगह क्या लिख दिया है, ए सी स्क्वायर। स्क्वायर है तो स्क्वायर लिखूंगी, तो ए सी स्क्वायर में ए सी स्क्वायर ऐड होगा तो कितना आया, टू ए सी स्क्वायर। तो ए बी स्क्वायर बराबर two A C square, hence prove, ठीक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें ए सी बराबर बी सी, यदि ए बी स्क्वायर बराबर टू ए सी स्क्वायर है तो सिद्ध कीजिए कि त्रिभुज ए बी सी एक समकोण त्रिभुज है। इससे पहला उसका रिवर्स है, देखिए उससे पहला क्वेश्चन था आपको वो समकोण त्रिभुज दिया था और साथ में आपको क्या दिया था तो आपने और समद्विबाहु त्रिभुज भी दिया था और आपने सिद्ध करना था कि ए बी स्क्वायर बराबर टू ए सी स्क्वायर। यहाँ आपको एक समद्विबाहु त्रिभुज दिया है और ए बी स्क्वायर बराबर टू ए सी स्क्वायर यहाँ ये चीज़ दी है, आपने यहाँ सिद्ध करना है कि यह त्रिभुज जो है समकोण त्रिभुज होगा, ठीक। अब उसका नेक्स्ट क्वेश्चन, एक समबाहु त्रिभुज एबीसी की भुजा टू ए है, उसके प्रत्येक शीर्षलंब की लंबाई ज्ञात कीजिए कह रहा है, ठीक है। समबाहु मीन्स जिसको हम इक्विलेटरल ट्रायंगल कहते हैं, it means all sides are equal. अब हमारे पास ये ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज है तो ये भी टू ए है, ये भी टू ए और ये भी कितना है टू ए। आपने इसके शीर्ष लंब की लंबाई ज्ञात करनी है तो शीर्ष ए से आपने इस पर लंब डाला ए डी, ठीक। त्रिभुज ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज है जिसकी भुजा उसने आपको कितनी दे रखी है, टू ए दे रखी है और A D perpendicular B C कह रहा है, ठीक है बेटा। तो इस ए डी ने इस बी सी को टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है तो ये भी ए हो जाएगा और ये भी क्या हो जाएगा ए, जैसा कि मैंने यहाँ पर लिखा है, ठीक। अब त्रिभुज ए बी डी में पाइथागोरस के प्रमेय से, क्योंकि ये समकोण त्रिभुज बन गया है, तो कर्ण का स्क्वायर बराबर लंब का स्क्वायर धन आधार का स्क्वायर, तो हमारे पास ए बी का स्क्वायर बराबर ए डी का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर, ए बी की जगह हमारे पास कितना है, टू ए का होल स्क्वायर बराबर ए डी स्क्वायर ऐसे रहेगा प्लस ए स्क्वायर, तो यानी कि ये कितना आ गया फोर ए स्क्वायर बराबर A D square plus A square, A square plus में था इधर आके क्या हो जाएगा माइनस, तो ए डी स्क्वायर बराबर थ्री ए स्क्वायर आ गया, ठीक है। तो ए डी बराबर रूट थ्री ए स्क्वायर या ए डी बराबर कितना आ गया ए रूट थ्री, ठीक है। और इस प्रकार ये इसका क्या हो गया आंसर, ठीक है। अगर क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो फिर पूछ लेना।